बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय हो, पवन पुत्र हनुमान की जय हो जय हो तैतीस करोड़ देवी देवताओं की। और आज धनतेरस है तो सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। भगवान करे आपके घर में सुख समृद्धि, धनो धान्य की बढ़ोतरी होती रहे, सभी स्वस्थ रहें, माँ जो माँ लक्ष्मी है उनका आशीर्वाद सदा बन, बना रहे। और हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे, मैं भी ठीक हूँ। हाँ मैंने पापा जी का नाश्ता दे दिया है और आज मैंने ये वाली गाउन डाली थी क्योंकि दिन में मेरे को वीडियो बनाने थे, साड़ी का वीडियो डाल चुकी हूँ मैं, वो आ भी चुका है, आप जाकर देखिएगा। और भी एक दो वीडियो मैंने शेयर करे हैं क्योंकि मेरे बारे में उल्टा सीधा बोलने का अधिकार आ, मैंने किसी को नहीं दिया है। अगर मैं गलत हूँ तो सुनूँ, है ना। तो वो वीडियो भी मैंने दो डाले, दो पार्ट में है, तो वो भी आप देखिएगा। यहाँ चिड़िया का भोजन मैं रख चुकी हूँ और यहाँ ये एक एक किलो के घी के डिब्बे हैं, तो ये पांच डिब्बे मेरे पास खाली हैं, इसमें घी लगा हुआ है। तो मैं बाटी बना रही हूँ, तो इन्हीं डिब्बों में मैं आटा डाल के और हाथ से अच्छे से मैं अंदर हाथ घुमा दूंगी, मतलब आटा घुमा दूंगी, तो अच्छे से ये आटा है ना घी में हो जाएगा और फिर वो मोयन का काम करेगा, क्योंकि मोयन ही है ये घी है। तो आज मैं इस तरीके से और फिर डिब्बों को मांज लूंगी तो डिब्बे काम आ जाएंगे। और अभी कलर का काम चल रहा है तो कलर वाले भैया को डिब्बों की जरूरत होती है, तो फिर ये डिब्बे मैं छत पर दे दूंगी उनको, क्योंकि अभी दीपावली बाद से फिर से काम स्टार्ट हो जाएगा कलर का, क्योंकि अभी एक एक मंजिल में कलर हुआ है, अभी दोनों मंजिल बाकी है और तीनों बालकनी बाकी है, दो बालकनी बाकी है, सॉरी। और यहाँ पर ये देखिए मैंने अच्छे से पोंछ लिया है और ये देखिए, ये देखिए अच्छे से लड्डू बनने लग गया है देखिए। और खूब सारा मोयन मैंने डाल दिया है, इसमें अजवाइन, हल्दी, नमक ये सब आप डाल सकते हो, पर मैं आज सिंपल प्लेन बना रही हूँ और नमक डाला है मैंने केवल। और यहाँ पर मैं काम कर ही रही थी क्योंकि खाने का काम मुझे करना था, मैं बहुत बिजी थी। आपको पता है कि सुबह शाम का शेड्यूल बहुत बिजी होता है। तो ये भैया आए थे, तो ये ऊपर लाइटिंग लगा लगाने के लिए आए, दो तीन साल से बोल रहे थे। तो इस बार फिर स्वामी जी ने पूछा मेरे से कि लाइट लगवा लें क्या, तो मैंने कहा चलो लगवा लो, कोई बात नहीं, कलर का काम तो चल रहा है, सभी को पता है कि भाई टूटा फूटा बाहर से मकान हो रहा है, खंडर और कलर भी नहीं हो रहा है, पर कोई बात नहीं, लगा लो माँ लक्ष्मी के लिए।
जो है दीपावली बहुत बड़ा त्योहार है, इस वजह से मैंने कहा लगवा लो, कोई बात नहीं। और यहाँ पर दाल मैंने बनाई है और तड़के की तैयारी कर रही हूँ। तो तड़के में प्याज डाल रही हूँ, लहसुन डाल रही हूँ और राई जीरा और टमाटर में हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर वो डाल के और बस इसमें डाल दूँगी। उनको क्या है मैंने थोड़ा आ, वो गला के आज नहीं रखा था, बस डायरेक्ट ही आज मैंने डाला है। और हाँ सॉरी, आज मेरे पास टमाटर ही नहीं थे। <laughs> आज स्वामी जी क्या है बहुत जल्दी में थे। वॉशिंग मशीन बोल रही है गाइस, मैंने वॉशिंग मशीन लगा रखी है ना, तो पानी ख़त्म हो गया तो वो आवाज़ कर रही है। एक मिनट बंद कर दूं मैं, नहीं तो वो बोलती ही रहेगी। तो क्या है कि वो नहीं था तो इसलिए आज मैंने गरम मसाला डाला, टमाटर नहीं था ना इस वजह से। मैंने ना लिस्ट में लिखा तो था, सुबह ही लिस्ट लिख देती हूँ मैं जब स्वामी जी दूध लेने जाते हैं ना, लेकिन वो बहुत जल्दी में थे और वो क्या है और भी कई काम थे तो वो जल्दी ही निकल गए थे। कोई हाथ में कोई ऑर्डर ले रखा था तो वो करना था, तो वो जल्दी ही निकल गए थे। यहाँ ये देखिए मेरा तड़का बन के तैयार हो गया। गरम मसाला डाल दिया ना तो अच्छा टेस्ट आएगा। और दाल मैंने उबाल ही ली और बस ये इसमें डाल देते हैं। बाटियाँ मेरी बन गई थी और मैंने चढ़ा दी है और वो हो रही है। एक बार गैस तेज करके बाटियाँ सेक लूँगी, फिर सिम पर करके उनको छोड़ूंगी ताकि वो अंदर तक अच्छे से पक जाएगी। और थोड़ी मोटी बड़ी छोटी गोल कैसे भी आप है ना हम बाटी बना सकते हो, क्योंकि मुझे है ना पापा जी के लिए घर घर निकालना है अंदर का बाटी का, तो इस वजह से क्या है मैंने बड़ी बड़ी बाटियाँ भी बनाई है। और यहाँ पर आ, मैं अभी आपको दिखा रही थी कि मैंने ना तौलिया लपेट रखा था, मैं खाना बनाने गई ना तो वो लपेटा हुआ ही रह गया बीच में। फिर मैंने है ना मैंने सोचा अभी झाड़ लूँगी, बाल पोंछ लूँगी ना तो क्या पता है ना खाने में बाल आ जाए, तो मैंने बांधा हुआ ही रहने दिया। और अब यहाँ पर कर लेते हैं हल्का फुल्का मेकअप, क्योंकि मुझे वीडियो शूट करने थे, इस वजह से मैंने आपको बताया कि साड़ी के वीडियो मैंने डाल चुकी हूँ, आप जाके चेकआउट कीजिएगा कि है ना मैंने कौन कौन सी साड़ी अमेज़न से ख़रीदी है। मैंने कोई ये कोई गाइज स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मुझे फ्री में साड़ी नहीं मिली है, मैंने खुद अपने पैसे से जो है ये पर्सनल जो है साड़ी खरीदी है। हस्बैंड से भी पैसे नहीं लिए मैंने, और ये खुद जो है मैंने अपने मेहनत की कमाई से मैंने साड़ी ली है। तो बताइएगा, एक साल के अंदर अंदर मैंने साड़ी खरीदी थी और फिर मम्मी ने फॉल पिको करके और भिजवाई थी। यहाँ पर मैंने जिस दिन बाल धोती हूँ उस दिन सूखा सिंदूर में भरती हूँ, तो वो मैंने भर लिया है, काजल लगा लिया है, लिपलोज लगा लिया है, क्रीम लगा ली है मुंह के, तो हो गया मेरा मेकअप। और इससे ज़्यादा मेकअप मैं नहीं करती हूँ, चाहे शादी ब्याह हो, कोई फंक्शन हो, कुछ भी हो, बस क्रीम लगाया और हो गया। मैं वो सब मेकअप नहीं करती कि फाउंडेशन लगाओ और ये लगाओ, फलाना लगाओ, ढिमका लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, ये सब नाटक मुझसे नहीं होते गाइस। मैं सिंपल सादा बस काजल लगा लेती हूँ, मांग भर लेती हूँ, बिंदी लगा लेती हूँ और लिप ग्लॉस लगा लेती हूँ बस, या लिपस्टिक लगा लेती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा, है ना। मैं मेरे शेड शेयर करूँगी आपके आपके साथ। बहुत अच्छी अच्छी कलर की लिपस्टिक मेरे पास है, करीबन पच्चीस तीस है मेरे पास, लेकिन मैं पहनती नहीं हूँ। बहुत प्यारी प्यारी है, एक से बढ़कर एक है मेरे पास। लगाती हूँ, कभी कभी लगा लेती हूँ। यहाँ पर है ना शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए एक लुक लिया है मैंने, एक मतलब एक क्लिप बनाई है, तो वही मैंने है ना ब्लॉग के अंदर भी <laughs> जोड़ दिए। मुझे ज़्यादा कुछ नखरे करने आते नहीं है, बस इस तरीके से है ना हाथ रख लेती हूँ गाल पे और <laughs> वीडियो फोटोज जो लेना होता है ना वो क्लिक कर लेती हूँ। <laughs> आप भी देखकर हंस रहे होंगे कि ये क्या नौटंकी कर रही है। <laughs> मुझे आता ही नहीं है गाइस, क्या करूँ। ये चांदी की चूड़ियां हैं जो मैंने पहन रखी है, मल्टी कलर के, इसमें नगे मम्मी लाई थी ये मेरे लिए। और ये यहाँ पर दही छाछ खीरा है आज आज के खाने में। और मेरे जस्ट पीछे है ना, ये देखिए कितने कबाड़ा हो रहा है ना पूरा। अब यहाँ पर है ना अच्छे से सब चीज़ रखूंगी, क्योंकि पीछे की तरफ, इधर आगे की तरफ तो क्या पूरा फर्नीचर लगा हुआ है ऊपर से नीचे तक, लेकिन पीछे का दिखता है क्योंकि मैं आगे कैमरा लगाती हूँ इस वजह से। और अगर मैं मेरे पीछे स्टैंड लगा के कैमरा लगाऊँ ना तो मेरा बैक एरिया आएगा, बैक साइड मतलब कुछ भी दिखाई नहीं देगा कि मैं क्या कर रही हूँ क्या नहीं कर रही हूँ। इस वजह से मैं यहाँ आगे मोबाइल सेट कर लेती हूँ। और ये बाटियाँ मैं बहुत गर्म है तो कपड़े की सहायता से दबा दबा के फोड़ लूँगी ताकि घी अंदर तक भर जाए। घी को अच्छे से गर्म कर लूँगी, पिघल पिघल जाएगा ना फिर अच्छे से अंदर चला जाएगा। और बस यहाँ पर बड़ी बड़ी बाटियाँ हैं ना, आ, उनको तो मैं अंदर का निकाल लूँगी क्योंकि पापा जी के खाने का टाइम भी हो गया है। तो पर गर्म है बाटियाँ बहुत ज़्यादा। और बस यहाँ पर वन बाय वन बाटी ये बेटे के लिए और हस्बैंड जी के लिए बाटी रख रही हूँ। और मैं भी एक खा लूँगी। और मैंने सच बोलूँ, मैंने उस दिन खाना ही नहीं खाया, मैंने बाटी ही नहीं खाई थी क्योंकि मेरा मन ही नहीं कर रहा था। और वीडियो शूट करे थे ना तो <laughs> मेरे सिर में दर्द होने लग गया था। फिर बेटे ने चाय बना के आ, पिलाई थी और शायद बेटा मेरे लिए थाली परोस कर भी लाया था पर मैंने नहीं खाया था। और यहाँ पर ये देखिए ये हो गई तैयार बेटे के लिए और हस्बैंड के लिए, और अब ससुर जी के लिए करना है मुझे। तो बड़ी बड़ी बाटी का बीच बीच का घर ले लूंगी। हम लोग है ना बाटी का जो कवर होता है ना, आप लोग क्या बोलते हैं इसको, हम लोग खोपटा बोलते हैं। और इतनी कड़क कड़क करारी करारी बाटी हम लोग खाना पसंद करते हैं कि क्या ही बताऊं। और यहाँ ये घी निकाल लिया है मैंने, आ, मालपुरा से डिब्बे लाए थे स्वामी जी घी के, तो वही चल रहे हैं। अब गिनूंगी कितने डिब्बे और हैं।
और यहाँ पर ये देखिए, गिन के भी क्या करूँगी, <laughs> फिर कभी मालपुरा जाना होगा तो लेके आ जाएंगे। और ये मोटी मोटी बाटियाँ हैं, ये दही छाछ है और इधर खीरा वीरा कट कर लूँगी, प्याज कट कर लूँगी, जब खाना खाएंगे नींबू दे दूँगी। और ये दाल हमारी बनके तैयार है। आज बिना टमाटर की दाल है, क्या पता बेटा खाए नहीं खाए, क्योंकि बेटा हर सब्जी में टमाटर डलवाता है। और ये रात की सिवई रखी थी, तो इस कढ़ाई को क्या है मैंने ढक के रख दिया था और सिवई को मैंने फ्रिज में रख दिया था, तो वही कढ़ाई मैंने ले ली है, उसमें और दूध डाल के मैंने इसको गर्म कर लिया है। ये पापा जी को दे दूंगी क्योंकि आज मीठे में मैंने अभी बनाया नहीं कुछ भी, तो इस वजह से सिवई थी इसलिए नहीं बनाया मैंने। और सुबह पापा जी को जो है मीठा वो दूस-, दूसरा दे ही दिया था रेडीमेड वाला, इस वजह से तो ये सिवई रह गई। और बस यहाँ पर ये बाटियाँ हो गई। तो चलिए अब पापा जी की थाली भी सर्व करूँगी, उसके बाद में हस्बैंड जी खाएंगे, बेटा खाएगा। और फिर बताऊँ, बेटे ने ऐसे बोला कि हाँ दाल बहुत अच्छी बनी है मम्मी, बहुत टेस्टी भी लग रही है। तो आप जब टमाटर डाल के बनाते हो ना तब भी अच्छी लगती है, गरम मसाला जब नहीं डालते तब भी अच्छी लगती है, और ये वाली भी अच्छी लग रही है। तो आप टेंशन मत लो मम्मी, बहुत अच्छी दाल है। और ये देखिए यहाँ पर सारा कवर निकाल रही हूँ मैं, कवर जो है बाहर इसी में परात में ही छोड़ दूंगी और जो कैसरोल है ना उसमें बीच बीच का घर रख लूंगी, ताकि क्या है वो चूरमा है ना ठंडा ना हो। चूरमा क्या, सॉरी <laughs> मैं तो बाटी को चूर रही हूँ, <laughs> चूरमा याद आ गया। <laughs> गलतियां हो ही जाती है गैस बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी। <laughs> चलिए नज़रअंदाज कीजिएगा मेरी गलतियों को। और यहाँ पर बस पापा जी के लिए थाली परोसने की तैयारी कर रही हूँ। बस इतना सा ही टाइम लगता है गाइस। आप भी अपने जो भी आपके घर में बुजुर्ग हैं उनको इस तरीके से, अगर उनके दांत वांत नहीं है खाने के, डाढ़ दांत नहीं है, तो आप इस तरीके से बीज का निकाल सकते हो, कवर अलग कर सकते हो और कवर के घी लगा के आप खुद खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरा बेटे ने तो है ना बाटी की बजाय ये कवर ही खाना पसंद करा, उसने कवर ही खाए थे, उसको अच्छे लगे थे। तो अभी मैं इनको घी में डबो के और जो जहाँ अभी ये इस छोटे वाले कैसरोल में से पापा जी का रख दूंगी ना, जब ये खाली हो जाएगा तो ये कवर इसके अंदर रख दूंगी मैं, फिर बेटा खा लेगा। तो यहाँ खूब सारा घी मैंने डाल दिया है और पिघला हुआ घी है, अब चूरूंगी, लेकिन है ना इतनी गर्म थी कि मैंने पहले तो है ना चम्मच से चूरने की कोशिश करी, बड़ा बड़ी चम्मच, और हाथ से, बहुत गर्म थी, थोड़ा सा उठाया मेरे तो हाथ ही जलने लग गया। <laughs> फिर मैंने ना चम्मच से करा, फिर हाथ से करा, तो ऐसे करके मैंने ये चूरा करा, क्योंकि खाने का टाइम हो गया था इस वजह से।
मैं थोड़ी लेट चल रही थी और पापा जी के खाने का टाइम हो चुका था, भूख लग रही होगी। वैसे वो कहते हैं कि जब तुम लोग खाओ ना तभी मुझे खाना दिया करो, और सुबह के लिए भी ऐसे ही बोलते हैं कि बेटा मेरे लिए परेशान मत हुआ कर, जब तुम लोग खाओ तभी मुझे दे दिया कर, क्योंकि मैं नाश्ता कर लेता हूँ ना तो मेरा पेट भरा हुआ रहता है। वो मेरे से बोले थे ऐसे, मैं गई थी बात करने तब वो मुझे बोल रहे थे, तो वो बोले आ, उसी टाइम दे दिया कर जब लोग तुम लोग। तो मैंने बोला था, मैंने पापा जी हम तो एक से दो के बीच में खाते हैं। तो बोले बेटा हाँ तो तू जब बनाए ना तभी मेरे दे दिया कर, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर मैं कभी लेट भिजवा देती हूँ, कभी जल्दी भिजवाती हूँ, जैसे वो बोलते हैं। और जिस दिन वो बोलते हैं ना कि आज मैं खाना नहीं खाऊंगा, उस दिन तो मैं काफ़ी लेट भिजवाती हूँ, पौने दो बजे तक, ताकि है ना वो खा लेते हैं। फिर बाद में भूख लगाती है उस टाइम तक, तो गरम गरम बना देती हूँ पौने दो बजे और उनके थाली भिजवा देती हूँ। क्यों बेटा होता ही है दिन में यहाँ पर उस टाइम, क्योंकि बेटा नहाता धोता है, खाना खाना वाना खाता करता है, तो उसको टाइम लग जाता है। यहाँ पर ये अच्छे से चूर मसल देंगे, ये देखिए, और बस थाली परोस दूंगी। तो यही है गाइस। और टाइम से खाना खा लेना बुजुर्ग व्यक्ति तो बहुत अच्छा लगता है। और मुझे तो इस तरीके से है ना खाना खिलाना, मैं शुरू से ही शादी हुई जब से मैं मम्मी को भी ऐसे ही देती थी, पापा को भी ऐसे ही देती थी, और मम्मी मम्मी को भी ऐसे ही बीच का निकाल के देती थी। तो मम्मी बोलती थी भाई बेटा रे तू मन तो है ना थारा ये रोटी रोटी जो तू देव छे ना मन चोको लाग्यो ताती ताती तो तू रोटी देव छे है ना, ऐसे बोलती थी। और मम्मी है ना छुकी हुई रोटी बहुत ज्यादा खाती थी, मेरे से हर दूसरे दिन रोटी छुकवाती थी। बोले गासिया छोक, हमारे इधर है ना हमारे साइड में रोटी छोंकते हैं ना उसको बोलते हैं नमकीन रोटी छोंकते हैं ना उसको बोलते हैं गासिया छोक। कोई न जाने गासिया छोक वो तू ही सिखाई छे आर, कोई मने मम्मी कौन बोले जीजी जीजी करे छे सारा जना, तू ही सबसे पहले मम्मी जी बोलबो सिखाई छे सबने, और कोई कौन बोले तो भी सब जीजी जीजी करे छे, तू ही बोले छे खाली मम्मी जी। मन तो घणो चोखो लाग्यो बेटा, ऐसे बोलती थी मम्मी। और मम्मी मतलब मेरी सास। मेरे ससुराल में क्या है कोई भी ढोग नहीं देता था, मतलब पैर नहीं छूते थे बड़ों के। तो मैं मैंने सबको छूना सिखाया, मेरे देखा देख सब छूने लग गए। फिर खाली मुंह से सत्यराम बोलते थे, हम लोग दादू पंथी है ना, तो हमारे क्या है सत्यराम बोला जाता है, तो मुंह से बोलते थे सत्यराम करते हुए भी पैर नहीं छूते थे। तो मम्मी बोलती थी आ, <laughs> कि बोले क्या ना सबसे पहले तू ही है ना ढोक दे वो सिखाई छे। देखो कैमरा गिर गया था, अभी मोबाइल गिर गया था मेरे से। बोले तू ही है ना ढोक दे वो सिखाई छे। ये बात तो मेरे हस्बैंड है ना वो भी बोलते हैं कि बोले कि कभी है ना हमारे माँ बाप ने कभी बोला ही नहीं कि पैर भी छुआ कर पैर भी छूते हैं। तो फिर है ना छोटे छोटे है ना सब मेरे ससुराल में सबके बच्चे छोटे छोटे थे तो वो सब भी फिर बाद में पैर वैर छूने लग गए थे और सत्यराम बोलने लग गए थे। मुंह से तो बोलते थे लेकिन पैर नहीं छूते थे। पगा लगना जो होता है ना, ढोक देना, वो नहीं करते थे। और मैं शुरू से है ना ढोक, मैं चाहे कहीं पे भी हो मैं ढोक देती थी, है ना। आ, तो स्टार्टिंग मेरे से ही हुई। कई चीज़ें हैं जो स्टार्टिंग मेरे से हुई हमारे मेरे ससुराल में। तो मुझे भी गर्व महसूस होता है जब मम्मी मेरी है ना तारीफ़ करती थी। मम्मी अब नहीं है इस दुनिया में, तो भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। और ये क्लिप जो मैं ले रही हूँ ना, ये मैं शॉर्ट वीडियो बनाती हूँ तो इसलिए लेती हूँ, तो ये मैंने वीडियो में जोड़ दी। तो ये हमारा आज का खाना है, ककड़ी, प्याज, नींबू, दाल, बाटी, दही, छाछ और पिसा हुआ बूरा, है ना, और सेवई और पापा जी के लिए बाटी, दाल, बस ये है। और तो मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ चलिए मम्मी मेरी बड़ाई करती है, बहुत अच्छा लगता था। ऐसे ही है ना, मेरी बड़ी ननद भी बोलती थी ऐसे कि भाई सत्यराम पग छू वो तू ही सिखाई छे। बड़ी ननद ने खुद मुझे मुंह पे बोला था, मे, मेरी जो बड़ी ननद थी उन्होंने, कि तू ही है ना आई छे ना परिवार में कोई भी एक दूसरा को पग न छुए, तू ही सिखाई छे।
हाय कर दो चलो। शर्मा गया मेरे हस्बैंड। बहुत शर्मीले है, बहुत ज्यादा।
यहाँ पर है ना हस्बैंड जी को बहुत शर्म आ रही थी। हस्बैंड जी है ना ऑन द कैमरा I love you भी नहीं बोल पाते हैं, है ना। और कभी कभी क्या है मैं फ़ोन पर बोल देती हूँ I love you, तो दुकान में है ना वो भैया काम करते हैं ना, तो वो बैठे रहते होंगे पास में, तो वो बोल नहीं पाते, तो मैं समझ जाती हूँ। तो मैं बोलती हूँ कोई है क्या पास में आपके, तो बोलते हैं हाँ हाँ हूँ हूँ ऐसा करते। तो है ना बहुत हंसी आती है, बहुत शर्माते मेरे हस्बैंड। तो बस वही है, अभी भी वो शर्मा रहे थे। तो हस्बैंड जी को है ना बहुत शर्म आती है। तो चलिए गाइज ये आज का व्लॉग है मेरा, और प्लीज़ मेरे जो इससे पहले व्लॉग डाले हैं दो तीन, उनको ज़रूर वॉच कीजिएगा जाके। मैंने सारी बातें उसमें क्लियर कर दी है, सारी बातें बता दी है, तो आप ज़रूर वॉच कीजिएगा। क्या बातें बताई क्या नहीं बताई वो सब उन्हीं दो वीडियो में है, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। और यहाँ शाम का टाइम है, मैं चूरमा बना रही हूँ, तो काजू बादाम खूब सारे डाल रही हूँ भर भर के, ताकि जो है पापा जी में थोड़ी एनर्जी आए, शक्ति आए। वैसे तो वो खा नहीं पाते हैं, पिस जाएंगे तो वो खा लेंगे क्योंकि उनके दांत नहीं है इस वजह से।
और अभी सास मेरी सासू माँ और मेरी ननद की बातें करी मैंने, बड़ी वाली ननद की, तो इंसान चले जाते हैं, बातें रह जाती है। तो भगवान मेरी ननद की भी आत्मा को शांति प्रदान करे, वो भी इस दुनिया में नहीं है। तो चलिए गाइस, यही था आज का व्लॉग। और अच्छा लगता है जब पुरानी बातें करते हैं, यादें ताज़ा होती है, क्योंकि आ, मैं जो है पढ़ी लिखी बहू इनके परिवार में पहली मैं ही थी। और इससे मुझे नहीं पता कि और भी हो तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ मेरी सास कहती थी कि तू ही छे। <laughs> मेरी सास ऐसे बोलती थी और ससुर जी भी बोलते थे, लेकिन हाँ कान कायदा मैंने पूरा करा है, लंबा लंबा घूंघट करा है। गांव की औरतें बोलती थी भाई या परवीणा की बींदनी तो है ना आओ छे और जाओ छे, को मुंडो दिखे कोना कद्याई भी, घूंघटो काढ़ आओ छे और घूंघटो काढ़ ही चल जाओ छे, को मुंडो न देखा कद्या सकल ही कौन देखा। ऐसे हमारी भाषा में बोल रही हूँ कि गांव की औरतें ऐसे बोलती थी भाई आती है और सिर ढका हुआ घूंघट निकाला हुआ आती है और भी जाती है, जब तक घूंघट निकलती हुई जाती है कभी चेहरा भी नहीं देखा। तो मैं मियाँ मिट्ठू नहीं बन रही हूँ, ये बातें वहाँ पर बोलते हैं इसलिए मैं बोल रही हूँ गाइस। और शाम को मैंने ज़्यादा शूट नहीं करा, यहाँ खाने की तैयारी कर रही हूँ, थाली सर्व कर रही हूँ पापा जी की, मिर्ची सेकी है और क्लिप मैंने पहले जोड़ दी है, पापा जी खाना खा रहे हैं वो क्लिप मैंने इससे पहले वाले व्लॉग में जोड़ी है। आ, थोड़ी सी क्लिप स्वामी जी शूट करके लाए थे, शायद अभी भी जोड़ सकती हूँ मैं आगे वो वाली क्लिप। ये क्लिप है ना मेरे जो है हस्बैंड जी लेकर आए, पापा जी खाना खा रहे हैं, पापा जी ने रोटी निकाल दी थी तो ये थाली देखकर मैंने कहा कि रोटी कहाँ गई, मैंने तो रोटी भी रखी थी, तो बोले नहीं पापा जी ने है ना चूरमा खाया था और मिर्ची और दाल खाई थी, लेकिन बाद में उन्होंने रोटी खा ली थी, एक चौथाई रोटी उन्होंने खाई थी। और चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। सब्सक्राइब जरूर।